मैं शीतर बिल्डा आज आपके साथ शेयर कर रही हूं मुंग दाल के लड्डू की एक बहुत सिंपल सी रेसिपी यह लड्डू बहुत ही टेस्टी लगते हैं बनाने में बहुत आसान है और सबसे अच्छी बात है कि घर के बिल्कुल तीन इंग्रेडियंट से आप इसको कभ भी बना सकते हैं तो बनाना शुरू करते हैं मुंग दाल के लेड्डू करें एक कप दाल ली है एक कप मैंने शकर का बुरा लिया है आप सिंप इसकी य esakar भी यूज कर सकते हैं और घी ले रही हूं एक कप जरृट के रहीनिशाब डाल को मैंने तिंचार पानी से वाश किया और अब इसको पानी में करके कम से कम थैठे के लिए रखा है तो डाल फूल गई הבס़ करना है तो इससे पहले एक छलुपा गाल करrog नरहें हम акcusy कि एक घठे के लिम इन गता है और इसका पानी ग्रेण हो गया और दाल को मैंने बहु और उसमें डाल रही हूं पीसी हुई दाल और दाल डाल के इसको अब continuous stir करते रहना है अभी मैंने इसकी ही लो रखी है एक्चुली इसकी पूरी कूकिंग ही लो हीट पे होना है और continuous इसको इसको इस्टर करते रहना बहुत जरूरी है अदर्वाइस दाल नीचे से ब्राउन हो पेस्ट ता अभी एक क्रंबली मिक्षर हो गया है इसके जो लम से उसको ब्रेक करते रहना है तो कुकिंग और स्टरिंग थोड़ा एजी होगा लड़ू बनाने के लिए जो बूरा यूज करते हैं तो उससे यह लड़ू और दानेदार बनते हैं आप उसकी जगह पिसी शकर भी यूज कर सकते हैं या घर पे भी पूरा बनाना असान है मैंने रिसेंटली पूरा बनाने की रेसिपी अपने चैनल पे शेयर की है कैसे बनाना है बूरा और उसको स्टोर करना है मुंगदाल के लड़ू में घी यदी कम हो तो उसका टेस्ट अच्छा नहीं आता तो स्ट गी यूज कर लिया था कंटिनेस इसको इस्टर कर रही हूं और इस्पेटूला से इसको ब्रेक भी करते जा रही हूं बहुत ही टेस्टी बनते हैं ये मुंगदाल के लड़ू और हेल्दी भी होते हैं तो जनरली इसको विंटर के टाइम पे भी बनाते हैं और रिच को बना के देखिए कंटिनेस इसको मैं भी हिला रही हूं और इसमें ड्राइफ रूट्स भी डाल रही हूं काजू बदाम और पिस्ते मैंने कट कर लिये हैं और उनको यहीं पे मैं इसमें डाल रही हूं जबकि इस मिक्षर की कुकिंग अल्मोस्ट होने आई हैं तो ये नर पाउडर भी हल्का सा लाल होने लगा है तो मैं गैस को बन कर रही हूं इस मिक्षर में अभी खुश्पु बहुत अच्छी सी आ रही है और इसमें घी भी अभी सफिशेंट है लड्डू बानने के लिए इसमें मिलानी है शकर तो इस मिक्षर को हल्का सा गरम होना चाहिए शकर मिलाने के बाद भी आपको लगे कि यह मिक्षर ठंडा हो गया है तो आप हलका सा इसको गरम कर लीजिए और लड्डू बान लीजिए बहुत बढ़िया मुंगदाल का लड्डू बनके रेडी है इसी तरीके से सारे लड्डू बनाने है यदि यह लड्डू नहीं बन है तो एक दो चमच गरम घी डाल लीजिए और या फिर एक ट्रिक बता रही हूं कि एक चमच आप दूद भी डाल सकते हैं यहां पे तो लड्डू बहुत आसानी से बनने लगेंगे मैंने स्टार्टिंग में ही इसमें सफिशेंट क्वांटिटी में घी यूज किया है वन बहुत ही बढ़िया और टेस्टी मंगदाल के लड्डू बने हैं बहुत ही सॉफ्ट हैं और दानेदार हैं अंदर से भी इसका टेक्शर आप देखिए कलर भी बहुत अच्छा आया है यह जो लड्डू मैंने आपको भी तोड़ के बताया इस लड्डू को में वापिस बा आपको पसंत आई होगी तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करिये इस वीडियो को लाइक और शेयर तो करिये ही आप जब मेरे दूसरे रेसिपी वीडियो देखते हैं तो प्लीज उनको भी लाइक को शेयर करते रहिए इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है आपके लिए और नए रेसिपी वीडियो बनाने का थैंक यू सो मच पूर वाचीं यू सून बाई